हेलो स्टूडेंट्स, आज हम करेंगे क्लास फोर्थ हिंदी में आपके बुक्स में चैप्टर्स के बीच में कुछ कविताएँ दी हुई हैं। आज हम उन कविताओं को पढ़ेंगे। पहली Kavita Koi Laake Mujhe दे और दूसरी है उलझन, उसके बाद एक और है तीन सुख। ठीक है, तो अब हम सबसे पहले करेंगे कोई लाके दे मुझे। हम इसे पढ़ेंगे। कुछ रंग भरे फूल, कुछ खट्टे मीठे फल, थोड़ी बांसुरी की धुन, थोड़ा जमुना का जल, कोई लाके दे मुझे। यानी कि इसमें वो क्या कह रहा है कि कुछ रंग भरे फूल, यानी कि कुछ रंग बिरंगे फूल, कुछ खट्टे मीठे फल, यानी कि कुछ फल ऐसे जो खट्टे और मीठे हैं। थोड़ा सा जब बांसुरी की धुन, यानी कि जो बांसुरी बजा के धुन आती है, वो बांसुरी की धुन और जो जमुना नदी है उसका जल कोई मुझे लाके दे। एक सोना जड़ा दिन, एक रूपों भरी रात, एक फूलों भरा गीत, एक गीतों भरी बात, कोई लाके दे मुझे। यानी कि अब वो क्या कह रहा है कि एक सोना जड़ा दिन, यानी कि एक ऐसा दिन जो बहुत कीमती हो। एक रूपों भरी रात, यानी कि एक ऐसी रात जिसमें रूप ही रूप हो, यानी कि बहुत ही सुहानी हो। एक फूलों भरा गीत, यानी कि एक ऐसा गीत जो फूलों की तरह कोमल हो, मधुर। एक गीतों भरी बात, यानी कि कुछ ऐसी बात जो गीतों की तरह मधुर हो, कोई मुझे लाके दे। एक छाता छाँव का, एक धूप की घड़ी, एक बादलों का कोट, एक धूप की छड़ी, कोई लाके दे मुझे। यानी कि एक छाता छाँव का, यानी कि एक छाता जो मुझे छाँव दे। एक धूप की घड़ी, यानी कि एक ऐसी घड़ी जो धूप की हो। एक बादलों का कोट, यानी कि एक कोट ऐसा जिसमें बादल हो। एक दूब की छड़ी, यानी कि एक ऐसी छड़ी जिसमें क्या हो, दूब यानी कि घास हो, कोई लाके दे मुझे। एक छुट्टी वाला दिन, एक छुट्टी वाला दिन, एक अच्छी सी किताब, एक मीठा सा सवाल, एक नन्हा सा जवाब, कोई लाके दे मुझे। यानी कि एक ऐसा दिन जो छुट्टी हो, एक अच्छी सी कोई किताब, एक मीठा सा कोई सवाल और एक उसका अच्छा सा नन्हा सा छोटा सा जवाब कोई लाके दे मुझे। यानी कि इसमें वो क्या कह रहा है कि वो जो भी चीज़ें कह रहा है वो चाहता है कि मुझे कोई ना कोई ये चीज़ें ला के दे। वो जो लड़का है वो खाली बैठे बैठे ये सब सोच रहा है कि कोई मुझे ला के दे। ठीक है बच्चों, तो अब हम अगली कविता करेंगे उलझन।
उलझन। पापा कहते बनो डॉक्टर, माँ कहती इंजीनियर, भैया कहते इससे अच्छा सीखो तुम कंप्यूटर। यानी कि वो बच्चा क्या कह रहा है कि मेरे पापा तो मुझे कहते हैं तुम डॉक्टर बनो और माँ कहती है इंजीनियर बनो, भैया कहते हैं इससे अच्छा तुम कंप्यूटर सीख लो, चाचा कहते बनो प्रोफेसर, चाची कहती अफसर। यानी कि मेरे जो चाचा हैं वो क्या कहते हैं तुम प्रोफेसर बनो, और मेरी जो चाची कहती है वो कहती है तुम अफसर बनो। दीदी कहती आगे चलकर बनना तुम्हें कलेक्टर। यानी कि जो मेरी दीदी है वो कहती है आगे चलकर तुम्हें कलेक्टर बनना है। बाबा कहते फौज में जाकर जग में नाम कमाओ। यानी कि जो बाबा है वो क्या कहते हैं कि फौज में जाकर के जग में नाम कमाओ। दीदी कहती घर में रहकर ही उद्योग लगाओ। सबकी अलग अलग अभिलाषा, सबका अपना नाता, लेकिन मेरे मन की उलझन कोई समझ न पाता। यानी कि अब उसकी जो दीदी है वो कहती है कि तुम घर में ही रहकर अपना कोई उद्योग लगाओ, सबकी अपनी अलग अलग अभिलाषा है, सबका अपना नाता, लेकिन मेरे मन की उलझन कोई न समझ पाता। यानी कि अब वो लड़का क्या कह रहा है कि सभी की अपनी अपनी इच्छा है कि मैं ये बनूं, सबका अपना अपना नाता है, लेकिन मेरे मन की जो उलझन है उसे कोई भी समझ नहीं पाता। यानी कि जो लड़का है वो उलझन में है कि वो क्या बने और क्या नहीं। आप सभी के घर में भी ऐसा ही होता है ना, आपको आपके पापा कहते हैं आपको डॉक्टर बनना है, मम्मी कहती है इंजीनियर बनना है, जो भैया है वो कुछ और और दीदी जो कुछ और कहती है, तो उलझन हो जाती है ना कि मैं क्या बनूँ, क्या मैं क्या बनूँ। तो वैसे ही ये लड़का कह रहा है कि सबके अपने अलग अलग अभिलाषा है, लेकिन मेरे मन की जो उलझन है वो कोई भी समझ नहीं पाता। ठीक है बच्चों, तो ये थी हमारी उलझन कविता। इसके बाद हम आगे दूसरी पढ़ेंगे एक कहानी, एक साथ तीन सुख, यानी कि एक साथ में तीन सुख मिले। अब हम ये पढ़ते हैं। सबसे पहले है, तीन यात्री किसी शहर में से जा रहे थे, तभी एक सिक्का दिखाई दिया। यानी कि जो तीन यात्री थे वो कहीं किसी शहर में से होकर के जा रहे थे, तभी एक सिक्का उन्हें दिखाई दिया। तो एक बोला, आहा सिक्का। उसके बाद वो कहते हैं, हम सबने इसके साथ एक साथ देखा, इसीलिए वह हम सबका है। फिर वो बोलते हैं कि सिक्के को हम सबने एक साथ देखा है, इसीलिए सिक्का हम तीनों का है। हाँ हाँ, क्यों ना हम कुछ खरीद कर आपस में बांट लें। फिर उनमें से क्या बोलता है कि हाँ हाँ, क्यों ना हम इससे कुछ, इस सिक्के से कुछ खरीद करके इसे आपस में बांट लें। ठीक है, पर क्या खरीदे। तो जो तीसरा होता है वो क्या बोलता है, ठीक है लेकिन क्या खरीदें।
तो पहला बोलता है, मेरा तो मन मीठी चीज़ खाने का कर रहा है। दूसरा बोलता है, ठीक है, पर कई मीठी चीज़, चीज़ें खरीदे। पर तीसरा क्या बोलता है, मुझे तो प्यास बुझाने के लिए कुछ चाहिए। तो एक मिठाई की बहुत, एक मिठाई ही बहुत है। पहला बोलता है, एक मिठाई ही बहुत है। तो दूसरा क्या बोलता है, मुझे तो कई चाहिए। और तीसरा बोलता है, मुझे प्यास लगी है। तीनों की अपनी अलग अलग सोच अलग अलग इच्छा है ना। उसके बाद क्या होता है, एक बूढ़ा व्यक्ति वहाँ पर आता है और क्या बोलता है, क्या बात है, आप लोग झगड़ क्यों रहे हैं? तो वो बूढ़ा आकर उनसे पूछता है। तीनों ने बूढ़े को समस्या बताई, यानी कि तीनों की जो समस्या थी उन तीनों ने किसको बताई, उस बूढ़े को बताई। तो बूढ़ा क्या बोलता है, अरे बस इतनी सी बात, बड़ा आसान सा उपाय है। तो बूढ़ा उन्हें ये कहता है कि बस इतनी सी बात है, एक बहुत ही आसान सा उपाय है। तो बूढ़ा क्या बोलता है, कुछ अंगूर खरीद लीजिए। तो वो अंगूर खरीद लेते हैं। फिर ये तो पहला क्या बोलता है, ये तो बहुत सारे हैं। और एक बोलता है ये तो बहुत मीठे हैं। और तीसरा क्या बोलता है, ये मेरी प्यास बुझाएँगे। तो उस बुज़ुर्ग ने हमारी समस्या बड़ी आसानी से हल कर दी। तो जो कहता है ना कि मुझे तो प्यास लगी है, मुझे प्यास बुझाने के लिए कुछ चाहिए, तो वो कहता है कि इस बुज़ुर्ग ने तो हमारी सारी समस्या ही बड़ी आसानी से हल कर दी। तो तीनों को फ़ायदा हुआ ना, एक साथ तीन सुख मिल गए। एक को क्या चाहिए था, मीठा, और एक को चाहिए था बहुत सारा मीठा, और तीसरे को प्यास बुझाने के लिए कुछ चाहिए था। तो उस बुज़ुर्ग ने उन्हें क्या कहा कि ये अंगूर ले लो, अंगूर मीठे होते हैं। तो जिसका मीठा खाने की इच्छा थी उसकी इच्छा भी पूरी हो गई, और जो अंगूर थे वो भी बहुत सारे खरीदे, तो जिसकी बहुत सारा मीठा खाने की इच्छा थी उसकी इच्छा भी पूरी हो गई, और जिसकी प्यास बुझाने की इच्छा थी उसकी प्यास भी बुझ गई। तो इसीलिए इस कहानी का नाम क्या रखा, एक साथ तीन सुख। ठीक है बच्चों, तो ये थी हमारी कविताएँ और कहानी। So thank you students.